नमस्ते, मैं हूं आपकी Pharmacist Ashwini और आज हम जानेंगे azithromycin के बारे में। Azithromycin एक एंटीबैक्टीरियल ड्रग है, यानी कि ये ड्रग bacteria से लड़ता है। ये एक मैक्रोलाइड टाइप antibiotic है। ये bacteria को डेवलप होने से रोकता है। Azithromycin का इस्तेमाल middle ear infection, strep throat, pneumonia या फिर ट्रैवलर्स डायरिया जैसे बीमारियों में किया जाता है। Azithromycin bacteria को प्रोटीन प्रोडक्शन करने से रोकता है। बिना प्रोटीन के bacteria अपनी संख्या नहीं बढ़ा पाते। बिना प्रोटीन के bacteria की ग्रोथ रुक जाती है और वो मर भी सकते हैं। Azithromycin से bacteria कम एक्टिव हो जाते हैं और फिर हमारा खुद का इम्यून इम्यून सिस्टम उन bacteria को नष्ट कर देता है। बीमारी के लक्षण कम होने के बाद भी आपकी डॉक्टर ने आपको जितने दिनों के लिए दवाई लिख के दी है उतने दिनों तक आप azithromycin ज़रूर लें। अगर आपने azithromycin बंद कर दिया तो आपका इन्फेक्शन फिर से फैल सकता है। Azithromycin का डोज आपके डॉक्टर आपके क्लिनिकल कंडीशन और आपके बॉडी रिएक्शन के हिसाब से तय करके देंगे। आपको जिस समय पर डॉक्टर ने बताया है उसी समय पर रोज़ दवाई लीजिए, क्योंकि इस azithromycin का लेवल आपके ब्लड में इक्वल होना चाहिए, यानी कि स्टेबल लेवल ब्लड में होना बहुत ज़रूरी है, तभी ये दवाई अच्छे से असर करती है। Azithromycin के साथ एल्यूमिनियम या मैग्नीशियम युक्त एंटासिड का इस्तेमाल ना करें। अगर आप ये एल्यूमिनियम या मैग्नीशियम युक्त एंटासिड लेना चाहते हैं तो azithromycin लेने के दो घंटे पहले या दो घंटे घंटे बाद ही लें। अगर आप azithromycin के साथ शराब का सेवन करते हैं तो वो आपके लिए बहुत ख़तरनाक हो सकता है, इसलिए azithromycin के साथ आप शराब का सेवन ना करें। अगर आप प्रेग्नेंट हैं या फिर आप ब्रेस्ट फीड कर रहे हैं तो आप इस दवाई का इस्तेमाल करने से पहले आपके डॉक्टर से बात कीजिए। साथ ही में अगर आपको azithromycin में शामिल किसी भी केमिकल से एलर्जी है तो आप इस ड्रग का इस्तेमाल ना करें। अगर आपको किसी और तरह की अन्य बीमारी है तो उसके बारे में आप, आप आपके डॉक्टर को बताइए। अगर आपको पहले कभी जॉन्डिस या पीलिया हो चुका है तो azithromycin लेने से पहले इसकी जानकारी आप आपके डॉक्टर को दीजिए। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को भी लॉन्ग क्यूटी इंटरवल या फिर तेज़ या अनियमित धड़कन की समस्या है या फिर हृदय की कोई भी समस्या है या फिर खून में पोटेशियम या मैग्नीशियम के कम स्तर है तो इसके बारे में आप आपको आपके डॉक्टर से बात कीजिए। इसके अलावा अगर आपको cystic fibrosis, AIDS, myasthenia gravis या फिर किडनी की कोई भी बीमारी है तो इसकी जानकारी आप आपके डॉक्टर को ज़रूर दीजिए। अगर आपको पित्त, सांस लेने में तकलीफ़ है, आपके चेहरे में होठ, गले या फिर जीभ में सूजन है या फिर अन्य कोई एलर्जी है तो इसके बारे में आप आपके डॉक्टर से बात कीजिए।
अगर आपको खूनी या फिर पानी दस्त हो रहे हैं, अगर आपके सीने में दर्द है या फिर आपको चक्कर या बेहोशी हो रही है या फिर आपके सीने की धड़कन तेज़ या अनियमित हो रही है तो ये Azithromycin के सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। अगर आपको ऊपरी पेट में दर्द हो रहा है या फिर खुजली हो रही है या फिर अगर आपको डार्क यूरिन हो रहा है या फिर ब्लैक स्टूल्स हो रहे हैं या फिर आपको त्वचा में कोई एलर्जिक रिएक्शन या फिर खुजली हो रही है या फिर आपकी स्किन या आँख पीले पड़ रहे हैं, यानी कि आपको जॉन्डिस के लक्षण आ रहे हैं, तो भी ये Azithromycin के ही साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। Azithromycin के कुछ कम सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसे हल्के दस्त होना, कब्ज़ होना या फिर उल्टी होना या फिर आपको कम थोड़ा सा सिर दर्द होना, घबराहट होना, नींद ना आना, थोड़ी सी स्किन में खुजली होना, ये भी Azithromycin के छोटे-छोटे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। ये साइड इफ़ेक्ट्स की लिस्ट बहुत ही मैंने कम बताई है, इसके अलावा भी कुछ नॉन स्पेसिफिक साइड इफ़ेक्ट्स भी आपको हो सकते हैं। इन साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में आप आपके डॉक्टर को भी बताइए। अगर आप Azithromycin के साथ किसी और दवाई का सेवन कर रहे हैं तो आप ये जान लीजिए कि Azithromycin इसके साथ रिएक्ट कर सकता है और इससे आपको परेशानी हो सकती है। कोई और दवाई Azithromycin के इफ़ेक्ट को कम भी कर सकती है, इसलिए कोई भी दवाई आप आपकी डॉक्टर की सलाह के साथ ही लें। ड्रोपेरिडोल, मिथाडोन, नेल्फिनेविर ये ड्रग्स Azithromycin के साथ रिएक्ट करती हैं। दूसरे एंटीबायोटिक्स जैसे क्लेरिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन या फिर खून पतली करने की दवाई जैसे कि कॉमेरिन Azithromycin के साथ रिएक्ट करती है। कैंसर की दवाई जैसे कि आर्सेनिक ट्राइऑक्साइड या फिर एंटी डिप्रेसेंट जैसे सिटेलोप्राम या फिर एसिटेलोप्राम, मलेरिया में इस्तेमाल किए जाने वाली दवाई जैसे कि क्लोरोक्वीन, या फिर आप दिल की बीमारी के लिए कोई भी ड्रग ले रहे हो जैसे एमियोडेरोन, या फिर अगर आप किसी साइकेट्रिक ड्रग के लिए दवाई ले रहे हैं जैसे क्लोरप्रोमेजीन, तो अगर आप ये इनमें से कोई भी दवाई ले रहे हैं तो Azithromycin लेने से पहले आपके डॉक्टर को इन सब की जानकारी ज़रूर दीजिए। अगर आपके डॉक्टर इन सब के साथ Azithromycin प्रिस्क्राइब करते हैं तभी आप Azithromycin का सेवन करें। Azithromycin tablet और suspension फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल है। Azithromycin की tablet 250 मिलीग्राम, 500 मिलीग्राम और 600 मिलीग्राम में अवेलेबल है और इसका ओरल suspension 1 ग्राम पर 5 ml की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। Azithromycin की गोली यूजुअली ओरली ही दी जाती है। Azithromycin क्लिनिकल कंडीशन के हिसाब से अलग-अलग डोज में दिया जाता है। इसका मिनिमम डोज 500 मिलीग्राम से लेकर मैक्सिमम डोज 2 ग्राम प्रतिदिन तक हो सकता है।
अगर आपका Azithromycin का कोई डोज छूट गया है तो ये आपको याद आते ही आप इसका डोज ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको दूसरे डोज के वक्त इसकी याद आए तो फिर आप वो पहला डोज स्किप करके आप दूसरे डोज के वक्त ही इसका सेवन कीजिए, लेकिन आप दो डोज एक साथ ना लें, इससे आपको नुकसान हो सकता है। अगर आपको Azithromycin का ओवरडोज हो जाए तो आप आपके पास वाले किसी भी इमरजेंसी वार्ड में जाके इसकी जानकारी दीजिए। Azithromycin के काफ़ी सारे ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल है, जैसे कि एजिथ्राल, एजिथ्रो, एजिप्रो या फिर एजिबेस्ट इत्यादि। तो ये हो गई जानकारी Azithromycin के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो में दी गई हुई जानकारी आपके या फिर आपके फैमिली या फ्रेंड्स के लिए उपयोगी है तो इसके ज़र, इसे ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूंगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.